बढ़तें आगे रुक करतें अगली खबर का यूपी में कब रुकेंगे पत्रकारों पर हमले पत्रकार जगेंदु सिंग्गी हत्या के आरूपी मंत्री राम मूर्ती वर्मा को यूपी की अखिलेश तरकार ने फिलहाल राहत दे दी है मंत्री शिपवाल यादव ने ये साफ कर दिया है और कहा है कि बिना जाच के राम मूर्ती वर्मा को हटाया नहीं जाएगा साथ हे उन्होंने ये भी कहा कि किसी भी मंत्री के खिलाफ शिकायत आने पर पहले जाच होगी और उसके बाद कोई कारवाई की जाएगी जाच के कोई भी मंत्री नहीं अटाया जाएगा तो इसलिए नहीं अटाया जाएगा पहले भी महवारे मंत्यों पर आरोप लगे और जो बदायू कान हुआ उसमें जब जाच होई तो जाच में कुछ नहीं आया और उसी तरीके से राजय वहिया पहले भी आरोप लगा और राजय वहिया भी नेदो सावित हुए CBI जाच से तो बिना जाच के कोई भी मंत्री नहीं अटेगा और इस वक्त और जानकारी के साथ हमारी सम्वालता रुची कुमार जुड़ गई है हमारे साथ रुची ना सिर्फ परिवार का जगेंदर के परिवार का बलकी विपक्ष का भी यहां पर बड़ा दबाव है यूपी सरकार के उपर मंत्री को हटाने के लिए लेकिन सरकार पूरी तरह से साथ दे रही है मंत्री का यहां बिल्कुल आज और साथ हो गया है कि सरकार मंत्री के साथ खड़ी है, भले ही मंत्री के किलाफ हाथ्या का मुकर्मा दर्ज हो गया, उनके ओपर आरोफ लग रहे हैं जो जगेन सिंग्पे उन्होंने आपके पहले, बयान जिता था, उसके भी मंत्री बारे में उन्होंने यहां साफ तोर पर कहा कि पहले इस मामले की जाच की जाएगी और जाच के बाद अगर ऐसी कोई बात लगती है तो उसके बात कोई कारवाई की जाएगी, इससे पहले राम गुपाल यादव भी इस तरह का बयान दे चुके हैं, मंत्री राम मुर्ती वर्मा जिनके उपर ग लेकिन यहां पर सरकार पूरी तरह से मंत्री के साथ खड़ी नजर आ रही है, हाला कि उनके खिलाफ केस दर्ज हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी सरकार ने इस साफ कर दिया है कि जब तक जाच पूरी नहीं हो जाती, इस मामले पर ऐसी कोई कारवाई नहीं की जा लेकिन वहीं दूसरी तरफ यूपी सरकार अपने मंत्री राब मुर्ती वर्मा के साथ खड़ी है, मंत्री पर मुर्डर केस का आरोप है, पत्रकार जगेंदर की हत्या का आरोप है कि उनके इशारे पर ये हुआ सब कुछ, लेकिन उसके बावजूद यूपी सरकार उनका प